Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone और C U E T N D A special classes 2023 में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आगे बढ़ने के पहले आप सभी लोग कमेंट बॉक्स पे हमारी जो लिंक दी हुई है चैनल की, उस लिंक पे जा कर के आप जो है उस लिंक को, व्हाट्सएप लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर हम इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल वगैरह सारा कुछ उसी लिंक पे हम शेयर करते हैं। तो जा कर के जो कमेंट बॉक्स है नीचे आपके पास जो हमारा डिस्क्रिप्शन दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में हमारी इस चैनल से लिंक लगी हुई है, ओके, उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। चलिए अब देखते हैं आगे, आ, आज हमें कंटिन्यू करना है आगे। तो देखिए, इसके पहले हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी तक कंटिन्यू कर लिया था, जिसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा बहुत बढ़िया था, आपने देखा था। अब, अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से कंटिन्यू करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है देखिए, give give an example of the matrices A B C such that A B equal to A C where A is non-zero matrices but B is not equal to C। आपको कहना है कि एक ऐसा एग्जाम्पल देना है। तो यहाँ से जो रिलेटेड मेन थ्योरम है, आप ये समझ लीजिए कि अगर आपके पास कोई मैट्रिसेस इस तरीके का दिया हुआ है, ओके, देखिए कुछ इस तरीके का मैट्रिक्स आपको दिया गया है कि A B equal to A C, okay, आपके पास क्या दिया है कि A B equal to A C, जहाँ पर A is not equal to zero है। तो आप यदि ये समझेंगे कि ए से ए को कैंसिल करने पर हमेशा बी इक्वल टू सी का रिजल्ट वैलिड होगा, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। B is not equal to C होने पर भी A B equal to A C जो होगा वो क्या हो जाएगा, वैलिड हो जाएगा। आइए देख लेते हैं इसको। ये देखिए आपके पास में एक एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे बी और सी आप इक्वल नहीं ले रहे हैं, ये बी है और ये सी है। ये बी और सी यहाँ पर इक्वल नहीं है, बट बी और सी के इक्वल नहीं होने के बावजूद भी आपका ए बी और ए सी जो हो रहा है वो इक्वल हो रहा है। तो याद रखिएगा, if A B is equal to A C, okay, and A is not equal to zero, it does not mean that B is equal to C. मतलब जरूरी नहीं कि बी और सी जो है इक्वल होंगे, बी और सी के इक्वल ना होने पर भी ये चीज़ वैलिड हो जाएगी। क्या चीज़, A B equal to A C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके सामने दिया है स्क्रीन पे। देखिए ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है और आपको ये चीज़ देखनी है। तो यहाँ से क्या समझ में आ रहा है, यहाँ से ये समझ में आ रहा है कि जो मैट्रिक्स होता है वो आपका कौन सा रूल, एसोसिएटिव रूल फॉलो करता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि मैट्रिक्स के केस में A B multiply by C is equals to A multiply by B C हुआ करता है। ये मैट्रिक्स के केस में वैलिड होता है। And A into A times B plus C equal to A B plus A C B valid होता है। तो ये आप जो है इसको आप देख लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। ओके, ये प्रॉपर्टी आपको इंपॉर्टेंट रखना है। अगर आप C U E T entrance examination की बात करते हैं तो इसकी प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए आपको क्या प्रूफ करना है, पी दिया है, क्यू दिया है, तो आपको प्रूफ करना है कि पी इंटू क्यू और पी इंटू क्यू और क्यू इंटू पी दोनों जो हैं इक्वल हैं। तो आप ध्यान से देखिए ये डायगोनल मैट्रिक्स है, तो जो डायगोनल मैट्रिक्स के केस में जो होता है पी और क्यू और क्यू और पी जो होता है इक्वल होते हैं। मतलब आप एक यहाँ पे कंडीशन बना सकते हैं कि in the case of diagonal matrix जो होता है वो कम्यूटेटिविटी फॉलो होती है और यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपके पास एक डायगोनल मैट्रिक्स दिया गया तो जस्ट आपको करना क्या है, आपको जो है इनके एलिमेंट एलिमेंट को कॉरस्पॉन्डिंगली मल्टीप्लाई कर देना, मतलब गुणा कर देना है। ओके, तो आपने इसके एलिमेंट कॉरस्पॉन्डिंगली मल्टीप्लाई कर दिए तो आपके पास में आंसर आ रहा है और पी क्यू किसके इक्वल आ रहा है, पी क्यू जो है वो क्यू पी के इक्वल आ रहा है। ओके, दैट्स इट. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या दिया है, कह रहा है कि इफ़ आपके पास ये मल्टीप्लाई दिया गया है, थ्री मैट्रिक्सेस यहाँ पे मल्टीप्लाई हैं तो आपसे एक ही वैल्यू मांगी गई है। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, जस्ट मल्टीप्लाई करते जाइए। तो सबसे पहले अपने पास में दो हैं, तो आप चाहो तो पहले दो एंड वालों का मल्टीप्लाई कर दो, जैसा कि इसमें किया गया है। पहले किसका कर दिया गया, इसका मल्टीप्लाई। तो ऑर्डर थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। पहले वाले का ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री और दूसरे वाले का ऑर्डर कितना है, दूसरे वाले का थ्री रो है और एक कॉलम है, तो वैलिड हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा अपने पास में थ्री क्रॉस वन का मैट्रिक्स। ओके, यानी कि थ्री रो वन कॉलम, और फिर आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास वन क्रॉस वन का एक आंसर आ रहा है, ये दिया हुआ है। तो अच्छा क्वेश्चन था ये। ओके, ये भी क्वेश्चन जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आ सकता है, बिकॉज छोटे छोटे क्वेश्चन जो होते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आते हैं। अगला देखिए आपको वेरीफाई करना है डिस्ट्रीब्यूटिव एक तरीके से लॉ ही है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, distribution of multiplication over addition है। A times of B plus C equals to होता है कितना, A B plus A C, तो ये वैलिड हो रहा है। A times of B plus C equal to A B plus A C, जो कि बड़े ईजिली आप जो है इसको वैलिड कर लोगे, प्रूफ कर लोगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं जाएगी। A times of B plus C equal to A B plus A C. Then इसके बाद देखिए क्या कह रहा है कि ए इक्वल टू दिस है, then verify A square plus A equal to A plus I. Okay, A square plus A equal to A plus I where I is the three cross three matrix, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने ए दिया है और ए स्क्वायर निकाल लिया हम लोगों ने। तो ए स्क्वायर निकालने के बाद हमको ए स्क्वायर में ए को ऐड करके हमें क्या लेकर के आना है, ए प्लस आई के equal, A into A plus I के इक्वल लेकर के आना। थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुई आई थिंक. यहाँ पे देखिए जो प्रूफ करके हमारे पास ला रहा है वो A into A plus I है। ओके, सो क्या हो जाएगा यहाँ पे A into A plus I, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा A into A plus I. इस तरीके से आप यहाँ पे ये भी पता कर सकते हैं कि आप इसको जो है यहाँ से कॉमन भी आपका आ सकता है। ओके, मतलब ए स्क्वायर प्लस ए में अगर आप ए कॉमन ले लें तो ब्रैकेट में आपको क्या बचेगा, इनसाइड द ब्रैकेट आपके पास में ए प्लस आई बचेगा। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको प्रूफ की फॉर्म में दे दी गई है, A square plus A equals to A multiply by A plus I. तो इसको आपको प्रूफ करना है, देखिए कैसे प्रूफ किया गया है। Okay, A square plus A आ गया है और फिर इसके बाद A into A plus I कर दिया गया है, तो टोटल आ गया है। तो कुल मिला के आपको ये याद रखना है कि आप मैट्रिक्स से आप प्री कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जो कंसेप्ट है इससे रिलेटेड वो मैं मेनली कंसेप्ट आपको बता दूँ जो आपको ध्यान रखना है कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, कि अगर आपके पास ए स्क्वायर प्लस ए है, अगर आपने प्री कॉमन ए ले लिया है तो आपके पास क्या बचेगा, ए प्लस आई बचेगा। ओके, और यहाँ पर इसी तरीके से अगर आपने यहाँ पर बाद में भी ए कॉमन ले लिया है, ओके, तो यदि आप बाद में भी कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, A plus I multiply by A, ऐसे आप बाद में भी कॉमन आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये एक कंसेप्ट यहाँ पे छिपा हुआ था, डिस्कस कर लिया। अब देखिए प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे आ चुकी हैं, इन प्रॉपर्टीज़ को आपको वेरीफाई करना, आपने ट्वेल्थ क्लास में ऐसे काफ़ी सारे वेरिफिकेशंस किए हैं, बस वही है। तो ए डैश ए का ट्रांसपोज का transpose equal to A, so simple, A B का transpose equal to B transpose A transpose and K A का transpose equals to K, K times A का ट्रांसपोज, ओके। तो इसको आप कैसे समझ सकते हो, ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज इक्वल टू ट्रांसपोज है, बड़ा इजीली आप प्रूफ कर लेंगे। ए बी का ट्रांसपोज इक्वल टू पीछे से B transpose into A transpose and K A का whole transpose that is equal to K times of A transpose, ये हुआ करता है, okay, K times of A transpose. चलिए, तो ये प्रूफ करना बहुत आसान बात है, आप इसको I hope आराम से क्लियर हो जाएगा। तो इसके फर्स्ट पार्ट देख लीजिए, ये इसका पहला पार्ट है, ये इसका सेकेंड पार्ट है और ये इसका जो है थर्ड पार्ट है, ओके। बस प्रूफ ही करना है, कुछ नहीं है इसमें, आराम से हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपके यहाँ पर प्रॉपर्टी लग जाएगी, है ना, यहाँ पे क्या लग रहा है, प्रॉपर्टी लग जाएगी। तो यहाँ पे क्या शो करना है आपको कि सबसे पहले टू ए प्लस बी का whole transpose equal to two A, यहाँ पर थोड़ी सी मिसप्रिंट हुई है, मिसप्रिंट हुई है, यहाँ पे क्या आएगा two A transpose plus B transpose, ये देख लीजिए two A transpose plus B transpose. तो क्या सीखने को मिल रहा है कि जो ट्रांसपोज होता है वो एडिशन में बढ़ जाता है, मतलब आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज यदि आप करते हो तो A transpose plus B transpose आएगा, ओके। और ए माइनस बी का जो ट्रांसपोज आएगा that is equal to A transpose minus का बी का ट्रांसपोज ये हो जाएगा। तो ये डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं आप बड़े आराम से, डिस्ट्रीब्यूशन देख लीजिए यहाँ पे, बहुत बढ़िया, ओके। और आप इसको प्रूव कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। A minus B equal to दिया गया इतना, अब ए माइनस बी का ट्रांसपोज जो है वो हमने निकाल लिया और this is equal to A transpose minus B transpose, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, डन दिस इज. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty nine, show that A transpose into A and A into A transpose both are symmetric matrices for any matrices A. ये आपको प्रूफ करना है कि ये सिमेट्रिक मैट्रिसेस है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ओके। ये क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है कि शो करो कि ए ट्रांसपोज ए जो है और ए ए ट्रांसपोज दोनों ही सिमेट्रिक है। तो आपने ए इसका पी नाम ले लिया है और आपने पी का ट्रांसपोज कर दिया तो क्या आ चुका है, ए ए का whole transpose equal to A transpose into A और ए ट्रांसपोज इंटू ए पलट करके आ चुका है। इसका मतलब कैसा है, पी ट्रांसपोज जो है पी के इक्वल आ चुका है। इसका मतलब कैसा मैट्रिसेस होगा, कौन सा, A transpose A, A transpose A कैसा मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। और साथ ही साथ ए ए ट्रांसपोज भी है, उसका भी कोई नाम दे दो, क्यू नाम दे दो, ए ए ट्रांसपोज ना, इसका आपने इसका ट्रांसपोज ले लिया तो कितना आ गया, ए ट्रांसपोज का whole transpose into A transpose, और ये फिर से आपका कितना आ चुका है, ए ए ट्रांसपोज, मतलब Q transpose equal to Q आ गया। मतलब आपके पास ए इंटू ए ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज इंटू ए दोनों ही कैसे मैट्रिक्स हैं, दोनों ही सिमेट्रिक मैट्रिक्स हैं, दोनों ही कैसे मैट्रिक्स हैं, सिमेट्रिक मैट्रिक्स हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको ट्रांसपोज लेके आप कर सकते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है let A and B the square matrix of the order three cross three if A B का whole square equal to A square B square चलिए आइए चेक करते हैं कि क्या ए बी का होल स्क्वायर जो है ए स्क्वायर बी स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा कि नहीं होगा। ओके ए बी का whole square equal to A square B square के इक्वल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये आपको बताना है। तो देखिए ए बी स्क्वायर हमने सॉल्व कर दिया ए बी का whole square equal to we can write A B into A B okay A B into A B आपने इसको लिख दिया है, ठीक है। अब देखिए आपके पास क्या दे रखा है कि, है ना, कह रहा है कि आ, कि ए क्या कह रहा है कि आपके पास में कह रहा है कि ए बी का होल स्क्वायर जो है ए स्क्वायर बी स्क्वायर बनेगा कि नहीं बनेगा। मतलब ए बी का होल स्क्वायर फिलहाल आपके पास क्या है, फिलहाल आपके पास आया है ए बी का स्क्वायर आया है A B into A B, A B into A B, okay, ये आपके पास आया है ए बी ए बी। अब यदि आपके पास में आप चाहते हो कि इसे आप ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिख लो, आप इसे क्या लिख दो, ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिख लो, तो इसके लिए क्या कंडीशन बनेगी इस चीज़ को आप सोचो। ओके, तो इस क्वेश्चन को आगे करने के लिए क्या करो, आप इसको एक स्पेशल टेक्निक से आप इसको यहाँ पे लिखो और समझो फिर कि क्या आप देखो इसको क्या लिख सकते हो, ए बी ए बी लिख सकते हो। अब आपके पास में यहाँ जो देखो एक कंडीशन समझो, अगर आपके पास में ए बी जो है अगर बी ए के इक्वल हो, ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या बैठा है, यहाँ बी ए बैठा है, ओके, एंड अगर आप यहाँ पे ए बी ए की जगह क्या कर देंगे, ए बी पुट करेंगे, मतलब कंडीशन आपने मन में सोची कि अगर ए बी की जगह आप यहाँ ने यहाँ पे बी ए की जगह आपने क्या पुट कर दिया, ए बी पुट कर दिया, तो ये क्या होगा, ए हो गया और बी हो गया इंटू बी हो गया, तो ये क्या बन गया आपका, ये बन गया है ए स्क्वायर और ये बन चुका है क्या, बी स्क्वायर बन चुका है, ठीक है ना। तो मतलब ये चीज़ होने के लिए ए बी का होल स्क्वायर जो होगा, अगर ए बी का whole square A square B square हो रहा है तो क्या कंडीशन बनेगी, उस समय कंडीशन बनेगी A B equal to B A. Yes, अगर ए और बी कम्यूटेटिव है प्रोडक्ट तभी ये कंडीशन बनेगी। तो ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको कर लीजिए। अगर ए और बी मैट्राइसेस हैं थ्री क्रॉस थ्री के और ए बी स्क्वायर जो है ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, तो क्या कंडीशन बनेगी, A B equal to B A. कैसे बनी एक बार फिर से बता देता हूँ। ए बी स्क्वायर जो आप लिखेंगे क्या लिखेंगे, वो लिखेंगे आप A B into A B, okay. Then A square B square बनाने के लिए यहाँ पे देखिए बी ए बन रहा है और बी इंटू ए अगर ए बी के इक्वल होगा तो ए बी इंटू कितना हो जाएगा ये आपके पास में ए बी इंटू ए कितना हो गया ए बी, तो ये ए ए इंटू बी बी बन गया, that is equal to A square B square. तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब आपके पास क्या कह रहा है, show that the in the matrices square matrices A B equal to B A given है, तो ये होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए बी और बी ए दो बार बनेगा, उसको ऐड कर दो, टू ए बी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि ए बी की जगह बी ए है, तो आप यहाँ पे बी ए की जगह में ए बी ट्रांसपोज कर दो और इसको सॉल्व कर दो। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन ये देखिए भाई साहब, ये तो पूरी पूरी मजदूरी करानी है इस क्वेश्चन को, है ना, और कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। प्रॉपर्टीज़ बस थोड़ी सी देख लो, और इसमें ए दिया है और बी के वैल्यूज़ दी गई हैं, और उसके बाद में कह रहा है कि इसको सॉल्व करना है। ओके, इसके बाद में तो प्रॉपर्टीज़ समझ लो यहाँ से, ये प्रॉपर्टी समझ में आ रही है। ये प्रॉपर्टी क्या बता रही है, ये प्रॉपर्टी कम्यूटेटिव लॉ बना रही है। ये प्रॉपर्टी क्या बना रही है, कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन बता रही है। ये प्रॉपर्टी कांस्टेंट का डिफरेंस बता रही है। ये ट्रांसपोज का ट्रांसपोज है, ये बी बाहर आ चुका है, मतलब कांस्टेंट पे कोई ट्रांसपोज का असर नहीं पड़ेगा, ऑब्वियसली कांस्टेंट पे क्यों पड़ेगा। और ए बी का whole transpose equal to B transpose A transpose. Now ये बताएगी मैट्रिक्स का डिस्ट्रीब्यूशन बता रही है ये कि A minus B over C है, that is equal to A C minus B C हुआ करता है। ओके, एंड नेक्स्ट प्रॉपर्टी आपको ए माइनस बी का होल ट्रांसपोज आपको बता रही है। तो बहुत ही सिंपल है, आप इसको देखिए आराम से और कर लीजिए, बहुत ही सिंपल प्रॉपर्टीज़ हैं। और for the context of competitive exam आपको ये प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये याद करनी चाहिए, मतलब आपको इसको रिमेंबर, मतलब थोड़ी सी ध्यान में होनी चाहिए, ये प्रॉपर्टीज़ आपकी हेल्प करेंगी, ठीक है ना। और प्रैक्टिस करोगे तो आपको याद भी हो जाएंगी, ठीक है ना। यस, तो मैं एक एक क्वेश्चन दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन ये ए और बी, ये तो गिवन था, ये पहला पार्ट है इसका, तो पहला पार्ट आप लोग आराम से देख के कर लीजिए। देन इसके बाद में ये इसका सेकंड पार्ट है, ओके, ये इसका सेकंड पार्ट है। एंड देन ये इसका जो है थर्ड पार्ट है, एंड देन ये जो है इसका फोर्थ पार्ट है, और ये इसका फिफ्थ पार्ट है, एंड देन ये इसका सिक्स्थ पार्ट है, एंड देन ये इसका सेवेंथ और एट्थ पार्ट, इसके बाद सेवेंथ हो गया ये, एंड देन ये इसका एट्थ पार्ट है, एट्थ के बाद ये नाइन्थ पार्ट है। ओके, आप इसको कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है ए है और आपसे ए स्क्वायर डिमांड किया गया है, तो बहुत ही सिंपल है, आपको करना क्या है, ए है और आपके पास देखिए A square cos two Q sine two Q minus sine two Q और कॉस टू क्यू, तो इसको आपको जस्ट मल्टीप्लाई कर देना है, है ना। तो यहाँ से एक आप थ्योरम भी बना सकते हो, क्या बना सकते हो देख लो कि अगर आपके पास एक ही स्ट्रक्चर यही है तो आप एक शॉर्टकट बना सकते हो कि ए की पावर जो एन बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा cos n Q sine n Q, okay, minus sine n Q and cos of n Q. ये आपके पास में ए की पावर एन की स्ट्रक्चर बनेगी। ओके, तो इसे भी आप जो है एज अ रिमेम्बरिंग फैक्ट में इसको ध्यान रख सकते हो, cos n Q sine n Q minus sine n Q और कॉस एन क्यू। तो आप इसको एक रिमेम्बरिंग शॉर्टकट के तौर पे आप जो है इसको याद रखिए, ये जो है एक आपका रिमेम्बरिंग शॉर्टकट है। डन। ओके, तो आई होप इसके कंसेप्ट आपको क्लियर। अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है आपको कि ए दिया है, ओके, एंड बी दिया है, and X square equal to minus one दिया, क्योंकि एक्स की एक एंट्री है यहाँ पे, show that A plus B का whole square equal to A square plus B square. Okay, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर में आपको क्या करना है, पहले आपको ए प्लस बी बनाना है, ये बना लिया A plus B, then A plus B का होल स्क्वायर में दोनों को आपको मल्टीप्लाई करना है और ये बन गया आपका A plus B square. Then इसके बाद राइट साइड पार्ट पार्ट क्या है, A square plus B square, तो आपको ऐड करके इसको प्रूफ कर देना है। सो सिंपल, तो ये दोनों के इक्वल आ रहा है। ओके, इजी क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं।
यस इस तरीके से ये इसका सोल्यूशन पूरा दिया है। ए प्लस बी का whole square equal to A square plus B square so simple question A square equal to I proof करना है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कोई क्या कहने इस क्वेश्चन के, है ना? सीधे A square equal to I proof कर दो स्क्वायर को आई के इक्वल ला दिया है। तो ओके इसको पूरा पूरा एक सिंगल विंडो में देख लीजिए, ये ए दिया है A square equal to I आ जाएगा मल्टीप्लाई कर दीजिए A square equal to I prove by by the mathematical induction A transpose की पावर एन ये इंपॉर्टेंट है। ओके देखिए इंडक्शन से आपको प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि ए ट्रांसपोज की N power N A transpose की power n that is equal to A to the power n का ट्रांसपोज तो ये थ्योरम बना लीजिए कि ए की कितनी भी पावर होती है ओके ए की कितनी भी पावर होती है, उस उस पावर का transpose equal to A transpose की पावर एन तो इसको इंडक्शन मेथड से यहाँ से प्रूफ किया गया है ओके इंडक्शन मेथड्स आपके इंपॉर्टेंट नहीं है सिलेबस में तो आपको सीधे सीधे इंडक्शन छोड़ दो, कोई काम की मेथड नहीं है इंडक्शन कुछ ज़्यादा एग्जाम में आता नहीं है, उसका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है। तो बस जिन लोगों ने कर रखा है तो अच्छी बात है, जिन लोगों ने नहीं करा है तो करने की कोई ज़रूरत नहीं है इंडक्शन को आपको, है ना। तो क्या करेंगे आप, तो आपको करना क्या है कि ए, बस फार्मूले को याद रख लो। कैसे फार्मूला है कि ए ट्रांसपोज की power n that is equal to A to the power n का transpose okay done okay friends तो एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ कि जो प्रॉपर्टी हुआ करती मेनली जो आपको याद यूज़ करनी है यहाँ पे, वो क्या है, A transpose whole to the power n that is equal to A to the power n का ट्रांसपोज। ओके ए या तो आप देखिए इस प्रॉपर्टी को, ठीक है ना, सीधे सीधे याद कर लो, और बाकी इंडक्शन आपको इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसका पूरा प्रोसेस तो हालांकि यहाँ पे दिया है, और आप अगर इंडक्शन करना चाहो तो ऐसे कर सकते हो, बट इंडक्शन जो है आपके CUET और अदर अनदर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है find the inverse by elementary operation if possible. तो एलिमेंट्री ऑपरेशन जो है ए, कैसे करते हैं, अगर आप रो ऑपरेशन लगाते हैं एलिमेंट्री तो A equals to I A करते हैं, बट ऑब्जेक्टिव के लिए इसमें आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ऑब्जेक्टिव में ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होगा। तो एलिमेंट्री ऑपरेशन आपको directly A equals to I A से, और अगर आपने सीख रखा है एलिमेंट्री ऑपरेशन करके आपको इनवर्स लगाना होगा, है ना। और बाकी यदि इसकी शॉर्ट ट्रिक की बात की जाए इनवर्स निकालने की, तो शॉर्ट ट्रिक यदि मैं आपको यहाँ पे सिखा देता हूँ। देखिए शॉर्ट ट्रिक कैसे करते हैं, इसका रूल होता है प्रिंसिपल को पलटो, सेकेंडरी का साइन चेंज। तो प्रिंसिपल डायगोनल को आपको पलटना है। देखिए प्रिंसिपल डायगोनल आप कैसे पलटेंगे, यहाँ पे प्रिंसिपल डायगोनल वन सेवन है तो ये सेवन वन हो जाएगा, और सेकेंडरी का साइन चेंज तो ये फाइव और माइनस थ्री हो जाएगा, और नीचे इसका डिटर्मिनेंट का डिवाइड कर दो तो वन सेवन या सेवन और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फाइव थ्री सेवन प्लस फाइव यानी ट्वेंटी टू। तो इसका जो आंसर आएगा कितना आएगा, seven upon twenty two, five upon twenty two, minus three upon twenty two and one upon twenty two. तो ये इसकी ट्रिक हो गई, ये देख लीजिए ये इसका आंसर आ चुका। फिर से ट्रिक बता दूं, देखिए प्रिंसिपल डायगोनल को आपको पलटना पड़ता है, मतलब इस चीज़ को बिल्कुल पलट दो और इस वाले का साइन चेंज कर दो और इसका जो डिटर्मिनेंट है उसका डिवाइड कर दो। और बाकी यहाँ पर एलिमेंट्री ऑपरेशन दिया गया है तो आप एलिमेंट्री ऑपरेशन यदि आपको बनता है तो उससे कर दीजिए। बाकी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपको एलिमेंट्री ऑपरेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना।
यस अच्छा देखिए, अगर एलिमेंट्री ऑपरेशन करते समय दो ज़ीरो बन गए, एक ही रो में या एक ही कॉलम में दो ज़ीरो बन गए हैं तो यहाँ पर आप एक ही रो में दो ज़ीरो आ चुके हैं तो इसका ए इनवर्स आपका एग्जिस्ट नहीं करेगा और इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं मतलब आपको ए इनवर्स जो है एग्जिस्ट यहाँ पर करने वाला नहीं है। ओके तो सेकेंड वाले क्वेश्चन में जो है ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक्स वाई वैल्यू दिया गया then find the value of X Y Z and W so simple है। एक्स वाई की वैल्यू एट है डब्लू डब्लू की वैल्यू देखिए फोर दिख रही है सबसे पहले। Z plus six equal to zero तो जेड पता चल जाएगा और x plus y equal to six है तो कुल मिला के दो इक्वेशन बन जाएँगे। X की वैल्यू सिक्स माइनस वाई निकाल ली आपने ओके तो six minus y into y equal to eight है अपने इक्वेशन बना लिए ओके और इस इक्वेशन को जो है आप सॉल्व कर लो। ए, कौन सी इक्वेशन को सॉल्व करना आपको? इस वाली को x plus y equal to six से जो आपने बनाई है x y equal to eight okay तो ये y में इक्वेशन पूरी की पूरी बन गई और y में इक्वेशन करने के बाद आपके पास दो वैल्यू आ चुकी हैं y equal to two y equal to four तो एक x इक्वल टू फोर आ चुका है, एक x इक्वल टू टू आ चुका है okay x equal to four x equal to two तो देखिए यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ रही है? X इक्वल टू टू पे y इक्वल टू फोर है और x इक्वल टू फोर पे y इक्वल टू टू है और z की वैल्यू माइनस सिक्स भी आई है और w की वैल्यू कितनी आई है? फोर आई है। तो ये काफ़ी सारी वैल्यूज़ आपकी आएँगी बारी बारी से इनको करिए। So this question is also a good type of question next करते हैं अगला क्वेश्चन देखिए। इफ़ 39 क्वेश्चन में आपको ए दिया है बी दिया है एंड मैट्रिसेस सी आपको नल मैट्रिसेस है तो आपको जो है ढूंढना है कि यहाँ पर सी क्या होगा okay so two C such that C two C is a null matrices तो यहाँ पे देखिए ज़ीरो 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 कर दिया आपने और टू सी की वैल्यू निकाल लीजिए। तो चार इक्वेशंस आपके पास आ चुके हैं। चार इक्वेशन करने के बाद आपके पास जो आपने सी माना था ए बी सी डी आपने जो मान रखा था सी को ओके इसको आप सिंप्लीफाई कर दीजिए और आपके पास सी की वैल्यू आ जाएगी इस तरीके से। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देन क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए क्या होगा। Question number forty if A equals to इतना देन आपको फाइंड करना है A square minus five A minus fourteen I then find A cube. तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या है ए क्यूब निकालना है है ना, हेंस ऑब्टेन्ड ए क्यूब। तो एक चीज़ ये निकालनी है और इसके बाद आपको ए क्यूब निकालना है। तो सबसे पहले इसके लिए तो A square minus five A और माइनस फोर्टीन आई की स्ट्रक्चर बना लीजिए और इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। ओके, ये आपने सिंप्लीफाई कर लिया है बहुत ही सिंपल तरीके से। A square minus five A minus fourteen I equal to zero कर लिया है। देन इसके बाद आपको ए क्यूब निकालना है, तो एक काम करो आप यहाँ से, यहाँ पे पूरे में ए का मल्टीप्लाई कर दो, ए का पूरे में आप मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे कितना हो गया देखिए, यहाँ पे हो चुका है A cube equal to five A square minus fourteen A. So A cube equal to five A square और यहाँ पे प्लस फोर्टीन ए आ जाएगा और इसको आप सॉल्व कर लीजिए क्योंकि ए स्क्वायर तो ऑलरेडी आपके पास एग्जिस्टिंग है। ओके, ए स्क्वायर आपके पास में ऑलरेडी है।
ओके तो ए स्क्वायर की वैल्यू जो आपने निकाली थी, ये वाली रख करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसका एक और मेथड है सिंपल करने वाला, जिसको मैं आगे बताऊँगा। देखिए question number forty one find the value of A B C and D तो आपको ए बी सी और डी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। इसकी ए बी सी डी तो मैट्रिक्स इक्वेशंस दिए गए हैं सिंपल है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सीधे सिंप्लीफाई करना है और ए बी सी डी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना? Next question number forty two find the matrices A such that this A equal to इतना। तो आपको कह रहा है ए मैट्रिसेस तो यहाँ से पहले सबसे पहले इसका ऑर्डर पकड़ो कि आपको कितने का मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे क्या है, ये ऑर्डर क्या है, ये two three rows and two column है मतलब फ़र्स्ट मैट्रिक्स आपका थ्री क्रॉस टू और इसमें आप एम क्रॉस एन का मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा थ्री क्रॉस थ्री का। देखो जी तो ये कितना होना चाहिए, ये टू होना चाहिए मैच करने के लिए, और ये कितना होगा, ये इसको देख करके ये बन जाएगा थ्री बन जाएगा, ओके। तो मतलब ये जो मैट्रिक्स है आपके पास में, ये कितने का होना चाहिए, टू क्रॉस थ्री का, टू क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स होना चाहिए। तो टू क्रॉस थ्री का आपने कोई मैट्रिसेस ले लिया, इसका मल्टीप्लाई कर दिया, फिर उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट इक्वेशंस बन जाएँगी, और इक्वेशंस को सॉल्व करके आप क्या करोगे यहाँ पे, इक्वेशंस को सॉल्व करके आप जो है वैल्यू निकाल लोगे ए की, ओके। देन तो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया, काफ़ी बड़ा है, आराम से करिए इसको, देखिए पहले इसका पहला पार्ट ये है, ओके, क्वेश्चन नंबर 42 का। देन इसके बाद में इसका दूसरा पार्ट इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। फिर आपको कंपैरिजन करना है, कंपैरिजन इक्वालिटी कर लगाइए इक्वल करने का, और ये सॉल्व कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 करते हैं। देखिए क्या कह रहा है, ए दिया है तो A square plus two A plus seven I, so simple question, A square निकाल लीजिए, two A plus seven I add करके आंसर निकाल लीजिए। चलिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ओके। यस, अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि ए इक्वल टू इतना है, then and A inverse equal to A dash, then find the value of alpha. तो ये क्वेश्चन दो पार्ट में होगा, आपको एक तो ए इनवर्स है और फिर आपके पास में ए डैश है, okay. A inverse A dash equals to है आपके पास में, A inverse equal to A dash दिया है, तो आप इनवर्स भी निकाल सकते हैं, या थोड़ी सी आप यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएँ तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे आप अगर ए का मल्टीप्लाई कर दें तो ए इंटू ए ट्रांसपोज बन जाएगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो जाएगा। तो आपको बेटर क्या करना है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास में क्या दिया है, ए इनवर्स इक्वल्स टू दिया है ए ट्रांसपोज, तो आप ए का मल्टीप्लाई लेफ्ट में भी कर दें और राइट में भी कर दें तो बहुत ज़्यादा मज़े से हो जाएगा ये क्वेश्चन, और ए इंटू ए ट्रांसपोज आ जाएगा, ओके। और ए इनवर्स इंटू ए कितना आ जाएगा, आई। तो ये देखिए अब ये क्वेश्चन बहुत आसान बन चुका है आपका, अब ये क्वेश्चन आपका बहुत आसान बन चुका है, A inverse equal to A का ट्रांसपोज, तो A into A inverse equal to A A transpose, ये आई आ चुका है, और इसको आप सॉल्व कर दीजिए, ओके। सो आइडेंटिटी लगा दीजिए और यूजिंग इक्वालिटी ऑफ matrices का कंसेप्ट लगा करके आपके पास में अल्फा की value cos square alpha plus sine square alpha, any value of alpha, क्योंकि यहाँ पर ये स्टेटमेंट बन रहा है, तो ये क्या होता है, ये सारी वैल्यूज़ के लिए, अल्फा की सारी वैल्यूज़ के लिए ये ट्रू है, ये जो लेफ्ट और राइट आ रहा है अल्फा की सारी वैल्यूज़ के लिए ट्रू है। So the value of alpha कितनी आ जाएगी, एनी वैल्यू ऑफ अल्फा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, ओके।
यस तो मतलब इजी क्वेश्चन था, कुछ है नहीं इसमें और बट इसमें एक मेथड अच्छी लग गई है कि आप A inverse equal to A dash है तो आप इसको सॉल्व करने के लिए इनवर्स नहीं निकाल रहे हैं। आपने क्या किया ए का मल्टीप्लाई प्री मल्टीप्लाई कर दिया तो ए इंटू ए ट्रांसपोज करके ये आई आ चुका है और equal to A into A transpose बेहतर तरीके से कर लिया आपने सिंपल हो गया क्वेश्चन बना लिया आपने, इसको सिंपल बना लिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे ये देखिए क्या है क्वेश्चन आगे कह रहा है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है find the value of A B C तो आपको पता है ए कुछ भी ए यहाँ पे है तो ए टू है तो ये कितना होना पड़ेगा, इसको माइनस टू होना पड़ेगा क्योंकि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स का आप लोग रूल जानते हैं A I J equal to minus A J I लिख देता हूँ मैं। क्या होता है rule A I J equal to minus का ए जे आई ये रूल हुआ करता है। तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के रूल के लिए ये क्या हो जाएगा ए माइनस टू हो जाएगा, बाकी आपका जो है ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। Skew symmetric matrix A minus two हो गया, बाकी आपका सी हो गया ज़ीरो, और सी कहाँ पर बैठा ये है तो सी इसका अपोजिट होगा तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। और बाकी यदि बात की जाए मेथड की तो आप जानते हैं कि स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की property A transpose equal to minus A होता है, वहाँ से आप इसको ये लगा सकते हैं। Okay, forty five question is done guys. Next question की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है if p x equal to इतना है, show that p x into p y equal to p x plus y that is equal to p y into p x. मतलब बड़ा क्वेश्चन है ये। आपके पास ये पी एक्स दिया गया है, ओके, क्या है, कॉस एक्स है, कॉस एक्स है, इधर माइनस साइन एक्स है और साइन एक्स है। ऐसा क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास में भी है। तो P x into P Y करेंगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा, ये P of x plus y की फंक्शन बन जाएगी। ओके, तो आपको एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम में प्रूफ करने को आ सकता है कि अगर ये पी एक्स है और तो आपके पास में P x into P Y क्या होगा। ओके, ऐसी एक्सप्रेशन के लिए तो याद रखिएगा ये sorry P x into P Y कितना होगा, ये होता है कितना, P of x plus y हुआ करता है, ठीक है ना। फुल स्पीड में हम लोग चल रहे हैं, P of x plus y. तो ये देखिए अब इसके बाद पी वाई इंटू एक्स निकाल लिया है, तो P y into P x भी जो है वो कितना आ रहा है, P of x plus y आ रहा है। ओके, तो ये एक बढ़िया सी एक मतलब करीब शॉर्ट ट्रैक शॉर्ट कट आपको बन रहा है यहाँ पे कि यदि आपके पास में अगर पी वाला मैट्रिक्स आपका ये हो, पी एक्स ये दिया गया है, ओके, तो <clears throat> P x into P y equal to P y into P x जो है ये इस तरीके का मैट्रिक्स, मतलब कि ये जो मैट्रिक्स है एक तरीके से कम्यूटेटिविटी का सपोर्ट भी कर रहा है एक्स और वाई के फंक्शन में, कम्यूटेटिव यानी क्रम विनिमय नियम का भी ये सपोर्ट कर रहा है। तो बढ़िया क्वेश्चन है ये, नोट करिए इसको। देखिए बच्चों, मेरा एक्सपीरियंस बोलता है कि अगर आपको कभी भी कोई शॉर्ट रिजल्ट मिलता है ना, उसको आप लोग थोड़ा सा एक माइंड में रख लिया करो या थोड़ा सा कहीं पर लिख लिया करो। क्या होता है कि अगर वो शॉर्ट रिजल्ट आपको एग्जाम में याद आ गया यदि, तो आपका बहुत सारा समय बचा लेता है और उससे आप बहुत आगे चले जाते हो आगे बाकी बच्चों से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये एन सी ई आर टी का क्वेश्चन था और मैं कहूँगा ये बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। आपको कह रहा है कि अगर A square equal to A है तो आई प्लस ए का cube A cube equal to seven A plus I, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। तो देखिए आई, आई प्लस ए का होल क्यूब कैसे खुलेगा, सबसे पहले यहाँ पे आपने स्क्वायर निकाल लिया है, तो स्क्वायर निकालने पर देखिए कितना आ गया है, I square plus A square, तो यहाँ पे देखिए ए टू आई स्क्वायर तो आई है, यहाँ पे हो गया कितना टू ए आई हो गया, two A I two A हो जाएगा, और ए स्क्वायर बचा तो आपने आई प्लस थ्री ए पुट कर दिया, और फिर आपने इसमें क्या कर दिया आई प्लस ए का फिर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो I square plus three A I plus A I plus three A square, तो ये कितना हो गया, ये हो गया three I plus A I four A I हो गया, ओके। और ए आई तो ए ही होता है, और ये साथ में एक थ्री ए बच जाएगा because A square equal to A है, तो आंसर कितना आ गया सेवन ए प्लस आई। तो ये क्वेश्चन मैं कहूँगा मोस्ट रिकमेंडेड है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एन सी ई आर टी के क्वेश्चन तो ज्यों के त्यों छाप दिए जाते हैं CUET में। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 48, if A and B are square matrices of the same order, okay, और same order, B is the square, skew symmetric matrices, then show that A B A is skew symmetric। क्या कह रहा कि ए बी जो है सिमेट्रिक स्क्वायर मैट्रिक्स है सेम ऑर्डर के, ए और बी जो है वो सेम ऑर्डर के मैट्रिक्स है, और बी जो है स्क्यू सिमेट्रिक है, तो आपको शो करना है कि ये जो मैट्रिक्स है, तो आपने क्या किया, ये जो आपके पास में मैट्रिक्स है, ओके, देखिए बी जो दिया गया है आपके पास में कैसा मैट्रिक्स है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, ठीक है ना। बी जो है आपके पास में स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, और ए और बी के बारे में कुछ नहीं बताया गया है। ए और बी जो है, हाँ बी के बारे में तो बताया गया है, ए के बारे में कुछ नहीं बताया गया है, ओके, ए के बारे में कुछ नहीं, और बी के बारे में बताया गया है कि ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। तो आप जो है इस मैट्रिक्स का कुछ नाम ले लीजिए मेरी तरफ से, मैं इस क्वेश्चन को लेकर के चलता हूँ। चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं थोड़ा सिस्टमेटिकली। चलिए यहीं पर मैं इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए क्या कह रहा है कि आप सबसे पहले इस मैट्रिक्स को पी को ले लीजिए, ए डैश बी और यहाँ पे ए। अब आप क्या करिए, पी का ट्रांसपोज कर दीजिए, that is equal to A dash A transpose B और ए का होल ट्रांसपोज। यदि आप इसको ओपन करेंगे तो पीछे से ओपन होता है, ये A transpose into B transpose और ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज हो जाएगा, यानी कि ए ही हो जाएगा। तो ये कितना हो गया, ए ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज हो गया है, ओके। और ये बी ट्रांसपोज कितना हो जाएगा, माइनस बी, और ए ट्रांसपोज कितना हो गया, A, that is equal to minus बाहर लिया, और आप लिख सकते हो इसको ए ट्रांसपोज बी और ए, मतलब कि minus of A dash B A. अब देखो ध्यान से, ये जो है पी का ट्रांसपोज जो आ रहा है, पी का transpose equal to minus of P आ रहा है, ओके। इसका मतलब ये जो मैट्राइसेस आपको दिया गया है ये कैसा मैट्राइसेस है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्राइसेस है। यही आपको चेक करना था। तो ये मैट्राइसेस आपका कैसा मैट्राइसेस है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्राइसेस है। I don't know इन लोगों ने यहाँ पे क्या किया। आप यहाँ पर जो है मेरा मेथड इस्तेमाल कीजिए जो मैंने आपको करके बताया अभी, आप जो है मेरा मेथड इस्तेमाल कीजिए, ओके। सो गाइज ये थे हमारे शुरुआत के 48 क्वेश्चन जो हमने छोटे-छोटे कर लिए हैं। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं करने हैं, क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन है आपको कॉम्पिटेटिव में नहीं आएंगे, ओके। कॉम्पिटेटिव के लिए केवल आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन करने हैं। लॉन्ग।